तो आज है अपने पास Realme Nargo N55 स्मार्टफोन और गई आज की इस वीडियो में मैं Realme Nargo N55 स्मार्टफोन का केमरा टेस्ट करने बाला हूँ तो गई इसका जो रियर कैमरा है वो आपको 64 Megapickle का मिलता है अब देखना है कि जो 64 Megapickle का कैमरा है उसकी कैमरा क्योटी किस तरीके की आती है तो मैंने इस फोन से कापी सारे फोटो बगएरा क्लिक किया है वो फोटो मैं आपको आपको आपे देखा देता हूँ तो आप लोग यापे इस फोटो की क्वालिटी देखी सकते है फोटो की क्वालिटी कापी जवर ज़स्ता आई है एक्सपोजर, कॉंटराट, सैचुरेशन, कलर बगएरा सारी चीज़े इस फोन ने कापी अच्छी तरीके से क्लिक किया है फोटो थोड़ा ब्राइट हो गय ज़स्ता वैसे भी इसकी क्वालिटी जवर ज़स्ती आई है फोटो बिल्कुल मस्त लग रहा है आप लोग याँ पर देख सकते हो कलर बगएरा सारी चीज़े इस फोन ने कापी अच्छी तरीके से यहां पे क्लिक किया है अब मैंने एक फोटो पोटो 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 पोट है बैक ब्रॉंड आप लोग याँ पर देखतो है मैं फोकस भी थोड़ा बहुत बिलर है बट यहां के हम क्वालिटी की बात करें तो क्वालिटी कापी जवर ज़स्ता यह सैचुरेशन कलर एक्स्पोजर कॉन्टार्ट सारी चीज़े इस फोन ने कापी अच्छी तरीके से क्लिक की है तो आप लोग यहां पर इसकी क्वालिटी देखी सकते हो जश्त अब दूसरा फोटो देख लेते हैं इस फोटो को आप लोग यहां पर देखो इस फोटो को मैंने थोड़ा दिन में क्लिक किया है तो फोटो की जो क्वालिटी है वो उतनी अच्छी नहीं आई है फोटो थोड़ा bright हो गया है अगर हम color बगेरा की बात करें तो color बगेरा इस phone ने काफी अच्छी तरीके से click किया है brightness काफी अच्छी है यह आप लोग यहाँ पे देखते हो अगर फोटो की quality की बात करें तो quality थोड़ी से down है क्योंकि फोटो को मैंने काफी ज़्यादा highlight में click किया तो उसके बज़े से थोड़ी quality आपे down हो गई है next photo हम देख लेते हैं तो यह वाला photo थोड़ा dark आया तो थोड़ा अच्छा लग रहा है अगर हमें आपे color बगेरा की बात करें तो color बगेरा ठीक ठाक आया है फोटो में जो brightness है वो थोड़ी ज़्यादा हो गई है saturation है वो थोड़ी कम हो गई है बट हम camera quality की बात करें तो camera quality काफी जबर जस्त आई है आप लोग यहां पे देखते हो काफी अच्छी photo quality realme nargo n55 की काफी अच्छी camera quality है और भी photo मैं आपको यहां पे दिखा देता हूँ तो गई इस वाले photo को देखते हैं इस वाले photo में थोड़ा contrast थोड़ा ज़्यादा हो गया है और explosion भी थोड़ा ज़्यादा हो गया है आप लोग यहां पे देखी सकते हो अगर हम quality की बात करें तो quality जवर जस्ता आती है आप लोग यहां पे देखी सकते हो काफी मस्ट photo लग रहा है color बगएरा बिल्कुल बिंता साय है आप लोग यहां पे देखी सकते हो बट यहां पे थोड़ा contrast ज़्यादा हो गया है तो contrast थोड़ी picture quality खराब कर रहा है next photo देख लेते हैं इस photo को मैंने portrait mode में click किया है बट मुझे इस phone के camera में एक ही दिक्केत लगी patrot mode है वो मुझे ज़्यादा अच्छा नहीं लगा ज़्यादा कास नहीं लगा क्योंकि अपना जो man focus है वो भी थोड़ा थोड़ा बिलर हो जाता है आप लोग यहां पर देख सकते हो अगर हम quality की बात करें तो quality कापी जबर चस्ता आई है saturation color बगएरा सारी चीज़े यह phone कापी अच्छी तरीके से